Hello friends, welcome UPSC preparation only channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज यानी कि 20 अगस्त 2022 की डेट में बीपीएससी के द्वारा एएओ का एग्जाम कंडक्ट करवाया गया, यानी कि सहायक अंकेक्षण अधिकारी, असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर का एग्जाम। तो इस वीडियो में हम लोग इसके क्वेश्चन को देखेंगे और बाद में आने वाले वीडियो में इसका सॉल्यूशन भी हम लोग करेंगे। इसमें सिर्फ क्वेश्चन और क्वेश्चन देखेंगे कि आप लोगों को एक आइडिया मिले कि किस तरह का क्वेश्चन पूछा गया। तो देखिए, यहाँ पर जो सबसे पहला क्वेश्चन है ये है, किस अरब यात्री ने राष्ट्रकूटों के महत्व का व्यापक रूप में व्यापक रूप से वर्णन किया है? तो अल मसूदी, अल बरूनी, इब्न बतूता, सुलेमान, जो भी हो। उसके बाद यहाँ पर देखिए, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान को लाख बख्श कहा जाता था? नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हैं, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने दारुल सफ़ा दारुल सिफा नामक दानशील अस्पताल की स्थापना की? और उसके बाद यहाँ पर आप देखिए, जो फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है ये है, भारत के किस नगर की मध्यकाल में सिराज ए मशरिक, पूर्व का सिराज कहा जाता है, यानी किस नगर को जो है पूर्व का सिराज कहा जाता था? तो ये एक क्वेश्चन यहाँ पर हो गया। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, किस मुगल सम्राट ने जंजीर ए अदाली नामक न्याय की घंटी लगवाई थी? तो ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है, भारत भारतीयों के लिए, ये नारा किसने दिया था? ऑप्शन आप देख सकते हैं, जहाँ ज़रूरत हो आप पॉज करके इसको देख सकते हैं। उसके बाद देखिए, बक्सर युद्ध में अंग्रेजी सेना का प्रधान सेनापति कौन था? तो बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का प्रधान सेनापति कौन था? उसके बाद आठवां नंबर का क्वेश्चन है कि इनमें से कौन एक देवबंद स्कूल से जुड़े नहीं थे? तो जो भी है देवबंद स्कूल से नहीं जुड़े थे, आपको यहाँ पर ऑप्शन देखना है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस एक की निंदा ब्रह्म समाज ने की थी? ब्रह्म समाज ने नहीं की थी। निम्नलिखित में से किस एक की निंदा ब्रह्म समाज ने नहीं की थी? तो आप अवतारवाद, जातिवाद, बहुविवाद, पर्दा प्रथा, तो ये आपको देखना है। चलिए उसके बाद दस नंबर का यहाँ पर दिया है, थोड़ा सा ब्लर होगा लेकिन एडजस्ट कीजिए, मैं पढ़ दे रहा हूँ। इनमें से कौन 1917 के चंपारण किसान आंदोलन के प्रत्यक्ष रूप से उससे संबंधित नहीं थे? यानी कि 1917 के चंपारण किसान आंदोलन से कौन जो है प्रत्यक्ष रूप से संबंधित नहीं थे? महादेव देसाई, नरहरि पारेख, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, गौरीशंकर मिश्रा। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि इनमें से किसको मुजफ्फरपुर बम कांड के आरोप के कारण फांसी दी गई थी? तो प्रफुल्ल चाकी, बटुकेश्वर दत्त, राजगुरु, राजेंद्र लाहिरी और इनमें से कोई नहीं, इनमें से एक से अधिक। चलिए बारहवें नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर बताया जा रहा है कि किस शासक ने सुंदर नगर पाटलिपुत्रा की स्थापना की? तो पाटलिपुत्र की स्थापना किसके द्वारा की गई, देख सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि सिकंदर ने सिकंदर के भारत में आक्रमण के समय मगध का शासक कौन था? चलिए उसके बाद चौदहवें नंबर का क्वेश्चन देखिए कि किस सूफी संप्रदाय से सूफी संत सरफुद्दीन याहिया मनेरी जुड़े हुए थे? तो सूफी संत जो थे सरफुद्दीन याहिया मनेरी, वो किस सिलसिला से जुड़े हुए थे?
उसके बाद नेक्स्ट पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है कि दरभंगा <clears throat> राजा, दरभंगा राज क्षेत्र में किसने किसान आंदोलन का नेतृत्व किया? स्वामी सहजानंद, स्वामी विद्यानंद, बाबा रामचंद्र, विनोबा भावे और इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। देखिए नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि बिहार के किस नगर को मीर कासिम ने मुर्शिदाबाद के स्थान पर राजधानी बनाई? तो बिहार के किस नगर को मुर्शिदाबाद के स्थान पर राजधानी बनाया था? नेक्स्ट है कि बिहार में किस वर्ष बकास्त आंदोलन प्रारंभ हुआ? बकास्त आंदोलन जो है, बकास्त आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ हुआ? अठारहवें नंबर का क्वेश्चन है कि किस शिलालेख में अशोक ने त्रिरत्न में अपना विश्वास प्रकट किया है? नेक्स्ट यहाँ पर है कि आयुर्वेद के प्रसिद्ध ग्रंथ अष्टांग हृदय के रचनाकार कौन है? अष्टांग हृदय इसके रचनाकार कौन है? नेक्स्ट देखिए, नालंदा ताम्रलेख में किस गुप्त शासक को परम भागवत कहा गया है? नालंदा ताम्रलेख में किस गुप्त शासक को परम भागवत कहा गया है? ठीक है, देखिए इक्कीसवें नंबर का क्वेश्चन बोला कि खैबर दर्रा निम्नलिखित में से किन दो शहरों को जोड़ता है? तो खैबर दर्रा किन दो शहरों को जोड़ता है? उसके बाद दिया हुआ है कि निम्नलिखित क्षेत्र और राज्य के जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि हाल ही में खोला गया अटल सुरंग यानी रोहतांग सुरंग जोड़ता है किस किस को? तो यहाँ पर आप ऑप्शन देखिए। चौबीसवें नंबर का क्वेश्चन आपको यहाँ पर बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे बड़ी तैरती हुई सौर ऊर्जा परियोजना है? तो सिंहाद्री विशाखापत्तनम, भादला जोधपुर, पावागढ़ पालवटी और रीवा प्लांट। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि हाल ही में आया हुआ उष्णकटिबंधीय चक्रवात ताउते किस समुद्री किनारे पर गिरा है? तो यहाँ पर सौराष्ट्र, कोंकण, मालाबार, केनरा। चलिए तो नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि रामसर स्थल और राज्य का कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो आपको चेक करना है कौन सा जोड़ा सही नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि निम्नलिखित नदी द्रोणियों में से किसका क्षेत्र सबसे कम है? तो आप ऑप्शन देखिए। नेक्स्ट यहाँ पर भारत के किस, भारत के कितने राज्य गंगा नदी के द्रोणी प्रदेश के भाग हैं? तो कितना राज्य है जो गंगा नदी द्रोणी प्रदेश के आसपास है? चलिए नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि प्राकृतिक समुद्र तटीय आर्द्रभूमि के अंदर आने वाले सबसे अधिक क्षेत्र वाला राज्य कौन सा है? यानी कि प्राकृतिक समुद्र तटीय आर्द्रभूमि के अंदर आने वाला सबसे अधिक क्षेत्र वाला राज्य कौन सा है? तो आंध्र प्रदेश, गुजरात, उड़ीसा, केरल। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर तीसवां नंबर का क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित जनपद जनसमूहों में से, यानी कि निम्नलिखित जनपद समूहों में से कौन सा बिहार के भूकंप का सर्वाधिक तीव्रता वाला क्षेत्र है? तो सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया, पश्चिम, जो भी ऑप्शन है, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, मुजफ्फरपुर, कटिहार, भागलपुर, बांका, जमुई या फिर पटना, नालंदा, बेगूसराय और लखीसराय। <clears throat> आपको ये देखना है इसमें कि बिहार में, बिहार का भूकंप का सर्वाधिक तीव्रता वाला क्षेत्र कौन सा है इन सब में।
चलिए यहाँ पर इकतीस नंबर का क्वेश्चन दिया हुआ है कि क्षेत्र की दृष्टि से वर्ग किलोमीटर के, के मामले में सबसे छोटा प्रशासनिक संविभाग कौन सा है? दरभंगा, सारण, भागलपुर, कोसी। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक आर्द्र पक्षी अभ्यारण्य नहीं है? तो कौन सा प्राकृतिक आर्द्र पक्षी अभ्यारण्य नहीं है? तो बरेला, कंवर यानी कंवर, कुशेश्वर, नकती। तो चलिए उसके बाद देखिए नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि बिहार के निम्नलिखित जन जनपद समूहों में से कौन सा सर्वाधिक खनिज समृद्ध है? तो बिहार के निम्नलिखित जनपद समूहों में से कौन सा सर्वाधिक खनिज समृद्ध है? तो भागलपुर, मुंगेर, लखीसराय, जमुई या फिर भागलपुर, कटिहार, पूर्णिया, मधेपुरा, रोहतास, बक्सर, भोजपुर, औरंगाबाद या फिर नालंदा, पटना, जहानाबाद, अरवल। चलिए उसके बाद देखिए भारत के सर्वोच्च न्यायालय के किस मामले में संभावित अधिनिर्णय के सिद्धांत को अपनाया गया? यानी कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय के किस मामले में संभावित अधिनिर्णय के सिद्धांत को अपनाया गया? तो यहाँ पर ऑप्शन आपको दिया है केहर सिंह बनाम भारत संघ, मिनर्वा मिल्स केस, गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य, चंपकम दोराईराजन बनाम मद्रास राज्य। नेक्स्ट 42 नंबर का क्वेश्चन है, लोकसभा और विधानसभाओं के लिए एंग्लो इंडियन के नामांकन के प्रावधान को समाप्त करने के लिए किस विधेयक की मांग की गई? तो किस विधेयक की मांग की गई जिसके तहत जो है लोकसभा और विधानसभा में एंग्लो इंडियन के नामांकन के प्रावधान को समाप्त करने की व्यवस्था की गई है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन है संविधान का जो है एक सौ पच्चीसवां संविधान संशोधन विधेयक 2019 या एक सौ छब्बीसवां दो हज़ार उन्नीस, एक सौ चौबीसवां दो हज़ार उन्नीस या फिर एक सौ सत्ताईसवां दो हज़ार सत्रह। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपको तैंतालीसवां नंबर का दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संविधान के अनुच्छेद उनचालीस में दिए गए निदेशक सिद्धांतों का हिस्सा नहीं है? तो आर्टिकल 39 में जो नीति निदेशक सिद्धांत है उनमें से निम्नलिखित में से जो भी ऑप्शन है उसको आपको देख के बताना है कि कौन सा नहीं है उसमें। चलिए उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर दिया है चौवालीसवें नंबर का कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम 1992 ग्यारहवां अनुसूची अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जी द्वारा कितने विषयों को पंचायतों के प्रशासनिक नियंत्रण में रखा गया था? तो चलिए ये जो है अगला क्वेश्चन हो गया, आगे बढ़ते हैं। देखिए पैंतालीस नंबर का क्वेश्चन है कि भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है? तो ऑप्शन आपको देखकर खुद से ही देखना है। नेक्स्ट है कि the making of Bihar and Biharis colonialis colonialism politics and culture in modern India 1870 1912 नामक पुस्तक के लेखक कौन है? यानी कि the making of Bihar and Biharis colonialism politics and culture in modern India 1870 to 1912 ये जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के राष्ट्रपति का संवैधानिक विशेषाधिकार नहीं है? तो राष्ट्रपति का संवैधानिक विशेषाधिकार कौन सा नहीं है ये आपको ऑप्शन देख के खुद ही बताना है। अब देखिए उनचा अड़तालीस नंबर का है कि लोकसभा सचिवालय किसके सीधे पर्यवेक्षण में आता है? लोकसभा का जो सचिवालय है किसके पर्यवेक्षण में आता है? उनचास नंबर का है यहाँ पर कि भारत में राजनीतिक दलों का पंजीकरण निम्नलिखित प्रावधानों में से किसके अनुसार किया जाता है? भारत में राजनीतिक दलों का पंजीकरण निम्नलिखित प्रावधानों के अनुसार किसके अनुसार किया जाता है?
तो ऑप्शन देखिए आप खुद ही बताने की कोशिश करें। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि राष्ट्रीय महिला आयोग किसके द्वारा बनाया गया था? तो महिला आयोग किसके द्वारा बनाया गया था? संविधान में संशोधन के द्वारा, केंद्रीय मंत्रिमंडल के निर्णय के द्वारा, भारत के राष्ट्रपति का आदेश या संसद द्वारा पारित अधिनियम के द्वारा। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर इक्यावनवां नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रदेश सोयाबीन उत्पादन में शीर्ष स्थान पर नहीं है? तो छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश कौन सा शीर्ष स्थान पर नहीं है, ये आपको बताना है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि निम्नलिखित में से भारतीय जनसंख्या का की एक सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? तो गिरता जन्म जन्म दर या स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार, साक्षरता स्तर में सुधार या किशोर जनसंख्या का आकार, इन सब में से कौन सा है जो भारतीय जनसंख्या की एक महत्वपूर्ण विशेषता है? चलिए नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि निम्नलिखित में से कौन भारत सरकार की ओर से न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारित करता है? तो न्यूनतम समर्थन मूल्य कौन एमएसपी जो तय करता है ये कौन करता है? कृषि मंत्रालय, योजना आयोग, आर्थिक मामलों के की मंत्रिमंडलीय समिति या कृषि लागत एवं मूल्य आयोग। चलिए चौवनवा नंबर का यहाँ पर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसे भारत में विद्युत क्षेत्र की आर्थिक रीढ़ की हड्डी कहा जाता है? तो विद्युत क्षेत्र की आर्थिक रीढ़ की हड्डी इन सब में से किसको बोला जाता है, आपको खुद समझना है। चलिए नेक्स्ट है कि ब्राउन खाद खरपतवार नियंत्रण का हालिया दृष्टिकोण है जो कि अधिकतम प्रयोग किया जाता है मक्का में, गन्ना में, गेहूं में, प्रत्यक्ष धान बीजारोपण में। तो ब्राउन खाद इसके बारे में आपको पूछा। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि जब मुद्रा की पूर्ति बढ़ती है और मुद्रा की मांग घटती है तब वहाँ क्या होता है? ब्याज दर में कमी, मूल्य स्तर में कमी, मांग स्तर में कमी और ब्याज दर में वृद्धि। तो ये जो क्वेश्चन है ये लास्ट टाइम लास्ट वीडियो जो मेरा है इकोनॉमिक्स से उस पर मैं समझाया हूँ, काफ़ी अच्छे से आप उसमें समझ सकते हैं जाकर। नेक्स्ट यहाँ पर आपको दिया हुआ है 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा बिहार में अधिक जनसंख्या वाला जिला है? तो अधिक जनसंख्या वाला जिला इन सब में से कौन सा है? अच्छा, अब यहीं पर थोड़ा सा कन्फ्यूजन क्या हो सकता है स्टूडेंट्स में, अब अधिक जनसंख्या वाला जिला पूछ रहा है तो अब अधिक इन सब में से अधिक है और एक ई नंबर का भी ऑप्शन आपको दिया है, इनमें से कोई नहीं, इनमें से एक से अधिक। तो आप सबको अगर पता है कि मान के चलिए पटना अगर सबसे ज़्यादा जनसंख्या है, एग्जांपल दे रहा हूँ, और शेखपुरा सबसे कम जनसंख्या, तो पटना तो यहाँ पर ऑप्शन दिया नहीं है। अब सर्वाधिक दे दे कि सबसे अधिक जनसंख्या वाला, तो स्टूडेंट आंख बंद करके ई मार सकता है, एक स्पष्टता रहेगी। अब अधिक जनसंख्या वाला जिला स्टूडेंट भी कंफ्यूजन में पड़ जाएगा कि अधिक पूछ रहा है तो इनमें से अधिक बोला जा रहा है कि सबसे अधिक की बात हो रही है। तो ये तो खुद ही वेग है, अस्पष्ट क्वेश्चन यहाँ पर है ये क्वेश्चन। और ऐसा ऐसा एक आध और क्वेश्चन पे थोड़ा सा है जिसको इस तरह से आयोग को बचना चाहिए इस तरह के अस्पष्ट क्वेश्चन से, जहाँ स्टूडेंट को जाना पहचाना भी क्वेश्चन गलत हो जाए सिर्फ वहाँ के कन्फ्यूजन की वजह से। अब देखिए यहाँ पर दिया है कि भारत में सकल घरेलू उत्पाद की गणना के लिए कौन सा मंत्रालय जिम्मेदार है? तो यहाँ पर आपको दिया है कि वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, <clears throat> वित्त मंत्रालय, उपभोक्ता मामलों संबंधी मंत्रालय और केंद्रीय सांख्यिकी और कार्यक्रम निष्पादन मंत्रालय।
तो चलिए उसके बाद देखिए उनसठवां नंबर का क्वेश्चन है कि बिहार में सबसे शिक्षित जिला 2011 की जनगणना के अनुसार कौन सा है? तो यहाँ पर सबसे शिक्षित दिया हुआ है तो यहाँ पर अस्पष्टता ज़्यादा है, तो ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन साठ नंबर का कि बिहार प्रदेश में तेज़ी से विकास करने वाला उद्योग कौन सा है? तो कौन सा उद्योग सबसे तेज़ी से विकास हो रहा है जिसका? नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि किस फसल के उत्पादन में बिहार प्रदेश देश का, देश को नेतृत्व दे रहा है? तो कौन सा ऐसा फसल है जिसके उत्पादन में बिहार जो है सबसे आगे है? चलिए नेक्स्ट यहाँ पर आपको बासठ नंबर का क्वेश्चन बता रहा है कि इनमें से कौन सी विशेषज्ञ समिति के नए शहरी सहकारी बैंकों को लाइसेंस देने हेतु उपयुक्तता का अध्ययन करने के लिए था? यानी कि इनमें से कौन सी, इनमें से कौन विशेषज्ञ समिति के नए शहरी सहकारी बैंकों को लाइसेंस देने हेतु उपयुक्तता का अध्ययन करने के लिए था? उषा थोराट कमेटी या M Damodaran, Shri Y H Malegam या फिर डॉक्टर ए एम पेडगांवकर। तो जो भी हो, यहाँ पर नेक्स्ट आपको दिया है कि समय समय पर निम्नलिखित में से कौन सा विनिमय नियंत्रण नियमावली भारत के विदेशी विनिमय के संदर्भ में प्रकाशित करता है? सेबी, वाणिज्य विभाग, भारतीय रिजर्व बैंक या विदेशी विकास बोर्ड। नेक्स्ट यहाँ पर आप देखिए निम्नलिखित में से कौन सा संगठन निर्यातकों को भारत में गारंटी प्रदान करता है? तो निर्यातकों को भारत में गारंटी प्रदान कौन करता है, इसको चेक करना है आपको। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए कि भारत में कौन सी एजेंसी खाद्यान्न खरीद, वितरण और खाद्यान्न उत्पादन हेतु जिम्मेदार है। चलिए नेक्स्ट यहाँ दिया है निम्नलिखित में से कौन से महात्मा गांधी के सत्याग्रह के प्रमुख सिद्धांत थे? सत्यवादिता, अहिंसा, निडरता, संयम, इन सब में से कौन था जो सत्याग्रह का टूल था? चलिए नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम ब्रिटिश सरकार को बंदी प्रत्यक्षीकरण को स्थगित करने का अधिकार देता था? तो उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी, उन्नीस सौ नौ का एक्ट, उन्नीस का एक्ट या रॉलेट एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस या उन्नीस सौ पैंतीस का एक्ट। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि इनमें से कौन अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के संस्थापक नहीं थे? तो कौन नहीं थे आपको खुद यहाँ पर चेक करना है। अच्छा क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि मालाबार में मोपला विद्रोह किसका परिणाम था? तो बारदोली सत्याग्रह, जलियांवाला बाग कांड, खिलाफत आंदोलन या असहयोग आंदोलन। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर है कि हाथ कती खादी के वस्त्रों में 1877 में शाही दरबार में कौन सम्मिलित हुआ? हाथ कती खादी यानी कि हाथ से तैयार खादी का जो वस्त्र है उन सब में 1877 में शाही दरबार में कौन सम्मिलित हुआ? मदन मोहन मालवीय, गणेश वासुदेव जोशी, बाल गंगाधर तिलक, एन सी केलकर। तो ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि स्वदेश बांधव समिति का संस्थापक कौन था? स्वदेश बांधव समिति, अश्विनी कुमार दत्त, पी बी दास, प्रफुल्ल चाकी और वी डी सावरकर। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट दिया है कि बिहार में स्थापित स्वराज दल की शाखा का संयोजक कौन था? तो राजकुमार शुक्ल, शंभू शरण, श्री कृष्ण सिंह और धरणीधर प्रसाद। नेक्स्ट तिहत्तर नंबर का क्वेश्चन दिया है कि हिंदू मुस्लिम एकता एवं महात्मा गांधी के आदेशों के प्रसार हेतु सितंबर 1921 में मदरलैंड समाचार पत्र किसने प्रारंभ किया? तो आपको खुद जवाब देना है। चलिए नेक्स्ट यहाँ का बिहार नेशनल कॉलेज एवं उसके भवन बिहार विद्यापीठ का उद्घाटन फरवरी 1922 में किसने किया था? तो बिहार नेशनल कॉलेज एवं उसके भवन बिहार विद्यापीठ का उद्घाटन।
पचहत्तर नंबर का है कि उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतीय स्वायत्तता के अंतर्गत बिहार के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो बिहार के प्रथम प्रधानमंत्री उन्नीस सौ सैंतीस, यहाँ स्पष्ट दे दिया कि उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतीय स्वायत्तता के अंतर्गत। तो चलिए उसको आप ध्यान से देखिए। छिहत्तर नंबर का है कि 1940 में बिहार में कृषि भूमि संबंधी एवं कृषक आंदोलनों के साप्ताहिक हिंदी मुखपत्र का नाम क्या था? चलिए नेक्स्ट है कि सूरत विभाजन 1907 के बाद भारतीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर किसका नियंत्रण हुआ? सूरत विभाजन 1907 के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर किसका नियंत्रण हुआ? चरमपंथी, क्रांतिकारी, नरमपंथी या फिर समाजवादी। अब देखिए अठहत्तरवां नंबर का क्वेश्चन है कि अब यहाँ पर कंफ्यूजन वाला है, नरमपंथी और समाजवादी में कंफ्यूज हो सकते हैं, इसलिए ई नंबर का भी ऑप्शन बहुत सारे बच्चे मारेंगे, तो आपको खुद एक बार विचार करना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो आर ए किदवई, बदरुद्दीन तैयबजी, हकीम अजमल खान, जाकिर हुसैन। चलिए नेक्स्ट है कि मुस्लिम लीग के पाकिस्तान प्रस्ताव के पहले दो राष्ट्र के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया? तो मुस्लिम लीग जब डिमांड किया तो उससे पहले कौन इस सिद्धांत को प्रतिपादित किया था? सर सैयद अहमद खान, मोहम्मद इकबाल, लियाकत लियाकत अली खान और एम ए जिन्ना। चलिए चटगांव शस्त्रागार हमला किसने संगठित किया था? तो इसको आपको खुद देखना है। अब देखिए यहाँ पर कुछ क्वेश्चन मैथमेटिक्स का दिया हुआ है तो आप देख लीजिए। घड़ी वाला क्वेश्चन, एक घड़ी दोपहर बारह बजे चलना शुरू करती है, चार बजकर बीस मिनट पर घंटे की सुई घूम जाएगी। तो ऑप्शन आपको दिया हुआ है। ये क्वेश्चन जो है पिछली बार या तो सी डी पी ओ में ये पूछा गया था या फिर सिक्सटी सेवन बी पी एस सी में ये हूबहू यही क्वेश्चन था लगभग। उसके बाद यहाँ पर आपको एक दूसरा क्वेश्चन है, इसको आप देखिए, ये भी क्वेश्चन जो है रिपीटेड ही है। एक कस्बे की जनसंख्या इतना है, यदि पाँच साल, ये भी क्वेश्चन जो है, ये जो, ये भी बिल्कुल पैटर्न वही है जो सी डी पी ओ और आपके सिक्सटी सेवन बी पी एस सी में लास्ट टाइम पूछा था। नेक्स्ट यहाँ पर एक विद्यालय में प्रत्येक विद्यार्थी या तो क्रिकेट या बैडमिंटन या दोनों खेलता है और पचास दशमलव सात प्रतिशत विद्यार्थी क्रिकेट खेलते हों, चौंसठ दशमलव तीन बैडमिंटन खेलते हों और विद्यार्थियों की कुल संख्या छः सौ हो, तो कितने विद्यार्थी क्रिकेट और बैडमिंटन दोनों खेलते हैं? चलिए ये क्वेश्चन है, मैथमेटिक्स पर थोड़ा वर्क करना होगा। जो लोग दो दस नंबर के क्वेश्चन को इग्नोर करते हैं कि तुक्का मार के भी पाँच छः कर ही देते हैं सही, तो आप समझिए कि दो तीन क्वेश्चन से ही एक क्वेश्चन से कोई आगे पीछे हो रहा है, तो थोड़ा बहुत एक ही रिपीटेड पैटर्न है। आप देख सकते हैं पैंतीस लीटर मिश्रण में शराब और पानी का अनुपात चार अनुपात एक है, इनमें से कितने लीटर पानी मिलाने से शराब और पानी का अनुपात दो अनुपात एक हो जाएगा। ये सारा क्वेश्चन बीपीएससी का पैटर्न जो है ना लगभग मैथमेटिक्स का फिक्स ही है, वो उसी पैटर्न पर घुमा फिरा के पूछता है, कोई खास इसमें अंतर कहाँ दिख रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको दिख रहा है कि सरिता एक में एक में एक रुपये में दो नींबू की दर से नींबू नींबू खरीद कर उन्हें तीन रुपये में पाँच की दर से बेचती है, उसका लाभ प्रतिशत बताएं। ठीक है, ये भी बनने योग्य है। एक समलंब चतुर्भुज की समानांतर भुजाएं क्रमशः बारह सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर, उसके बीच की दूरी सात सेंटीमीटर, इसका क्षेत्रफल आपको बताना है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर है कि ए और बी एक काम को क्रमशः ग्यारह एवं सत्रह दिनों में पूरा करते हैं, दोनों मिलकर उस काम को पूरा करके पूरा करके पाँच हज़ार छः सौ पारिश्रमिक प्राप्त करते हैं। पारिश्रमिक में उनके हिस्से क्रमशः कितने हैं? तो ये क्वेश्चन भी ठीक है। एक कक्षा के साठ विद्यार्थियों का औसत भार पचास किलोग्राम है। कक्षाध्यापक को सम्मिलित कर लेने से औसत भार 500 ग्राम बढ़ जाता है, कक्षाध्यापक का भार। ठीक है, मॉडरेट तरीके का क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको एक सीरीज वाला क्वेश्चन दिया हुआ है। लुप्त क्वेश्चन को आपको चेक करना है। साठ है, एक सौ अस्सी है, नब्बे है, दो सौ सत्तर है और फिर क्वेश्चन मार्क है और चार सौ पाँच है। दिमाग लगाइए। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर इक्यानवे नंबर का क्वेश्चन है कि एक एक सेकेंड्स दोलक को रॉकेट में माउंट किया गया हो, उसका दोलन काल घटेगा घटेगा यदि रॉकेट समान वेग वृद्धि से नीचे आता है, जियोस्टेशनरी कक्षा में पृथ्वी के परितः चक्कर लगाता है, ऊपर की ओर समान वेग वृद्धि से बढ़ता है या फिर ऊपर की ओर समान वेग वृद्धि, ऊपर की ओर समान वेग से बढ़ता है। तो <clears throat> तो ठीक है, इस पर दिमाग लगाना है। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि एक फेमटोमीटर कितने मीटर के बराबर होता है। इस तरह का एक क्वेश्चन बीपीएससी लगातार पूछ रहा है, इसको आपको इस पर एक बार वर्क करना चाहिए। देखिए प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में से किसकी इकाई है, तो ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर दिया है निम्नलिखित में से कौन सा दर्दनाशक है, तो पेनिसिलिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, क्लोरोमाइटी, क्लोरोमाइसिटिन और नोवलजीन। तो ये हो गया ये। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए <clears throat> पंचानवे नंबर का कि साबुन में आमतौर पर, आमतौर से बिथियोनल, बिथियोनल का प्रयोग निम्नलिखित में से किस कारण से किया जाता है। नेक्स्ट है कि कोल्ड कंडीशन में स्थिर यानी कि नॉन डी कंपोजेबल रहने वाला आर्टिफिशियल स्वीटनर निम्नलिखित में से कौन सा है। नेक्स्ट यहाँ पर दिया कि मनुष्य के यकृत में ग्लाइकोजेनोलिसिस, ग्लाइकोजेनोलिसिस को उत्तेजित करने के लिए तनावपूर्ण स्थिति में निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन पैदा होता है। <clears throat> ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि रोगाणुरोधक तथा निस्संक्रामक सूक्ष्मजीवों को या तो मार देते हैं, यानी रोगाणुरोधक तथा निस्संक्रामक सूक्ष्मजीवों को या तो मार देते हैं या उनकी वृद्धि को रोक देते हैं। निम्नलिखित में, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य नहीं है? तो जो सत्य नहीं है उसको एक बार आप देखिए, ऑप्शन आप खुद से एक बार आपको ध्यान देना है। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि मानव शरीर निम्नलिखित में से किसका उत्पादन नहीं करता है, तो DNA, vitamin, hormone, enzyme check कीजिए। उसके बाद देखिए ड्राई क्लीनिंग में उचित डिटर्जेंट के साथ प्रयोग होने वाली लिक्विफाइड गैस निम्नलिखित में से कौन सी है, तो इसको चेक कीजिए। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि निम्नलिखित में से कीमोथेरेपी क्या है, तो किस चीज़ का उपचार है, इसको ऑप्शन को आप खुद से देखिए। देखिए नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है एक सौ दो नंबर का क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा सम्मोहक ड्रग है, तो इसको मैं देख पढ़ दे रहा हूँ क्योंकि ब्लर है। ल्यूमिनॉल, सेलॉल, कैटेकॉल और कैमिसॉल। अब देखिए निम्नलिखित में से इंटरफेरॉन का संबंध किससे है? टॉनिक, वायरस या फिर कार्बोहाइड्रेट्स या लौह अयस्क। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है डीएनए का कौन सा भाग प्रोटीन की सूचना देता है? डीएनए का कौन सा भाग प्रोटीन की सूचना देता है? तो क्रोमोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, आरएनए या जीन। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि मादा चिड़िया के सेक्स क्रोमोसोम्स को निम्नलिखित में से किससे प्रदर्शित करते हैं? यानी कि मादा चिड़िया के सेक्स क्रोमोसोम्स को निम्नलिखित में से किससे प्रदर्शित करते हैं? तो X O, X X, X Y और जेड डब्ल्यू। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ आपको 106 नंबर का क्वेश्चन, नई नस्लों के प्रादुर्भाव के कारक क्या हैं? <clears throat> नई नस्लों के प्रादुर्भाव के कारक क्या हैं? प्रतिद्वंद्विता तथा परिवर्तन, विलगन तथा प्रतिद्वंद्विता, प्रतिद्वंद्विता तथा उत्परिवर्तन या विलगन तथा उत्परिवर्तन। अब देखिए क्रैसिफ यानी कि क्रै क्रेफिश, क्रेफिश जो है, क्रेफिश के रक्त का रंग कैसा होता है? तो क्रेफिश के रक्त का रंग हरा, नीला, लाल, श्वेत जो भी हो आपको चेक करना है। इलेक्ट्रॉन परिवहन सिस्टम निम्नलिखित में से कहाँ होता है? तो इलेक्ट्रॉन परिवहन सिस्टम यानी कि माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स, कोशिका विलय यानी कि साइटोसॉल, क्रिस्टी या उपर्युक्त सभी। 109 नंबर में है कि बीज में निम्नलिखित में से क्या होता है? भंडारित भोजन, पिंड गर्भ, बीजावरण या उपर्युक्त सभी। 110 में फल निम्नलिखित में से क्या है? फूल का उत्पाद, अंडाशय का उत्पाद, पुष्प योनि के निषेचन के बाद का उत्पाद या बीज का आवरण। अब देखिए फंगस किस प्रकार का जीव है? तो मृतजीवी, मांसाहारी, सर्वाहारी या शाकाहारी। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा बियर के फर्मेंटेशन में प्रयुक्त होता है? तो पेनिसिलिन, ईस्ट, क्लब फंगाई या मशरूम। अब यहाँ पर दिया हुआ है नेक्स्ट आपको कि वायु प्रदूषण का प्रभाव प्रायः निम्नलिखित में से किस पर पाया जाता है? तो फूलों पर, पत्तियों पर, तनों पर या जड़ों पर। चलिए 114 नंबर का यहाँ दिया है कि सितारों के चमकने की प्रकाशीय प्रक्रिया निम्नलिखित में से किसके किसके कारण होती है? सितारों के चमकने की प्रकाशीय प्रक्रिया निम्नलिखित में से किसके कारण होती है? वातावरणीय परावर्तन, पूर्ण परावर्तन, वातावरणीय आवर्तन या पूर्ण आवर्तन। यहाँ पर दिया है कि दाब के बढ़ने पर किसी पदार्थ के उबाल बिंदु पर कैसा प्रभाव होता है? तो बढ़ता है, घटता है, वही बना रहता है और शून्य हो जाता है। 116 बोल रहा है कि बोलोमीटर का उपयोग निम्नलिखित में से किसके मापन के लिए किया जाता है? तो बोलोमीटर आवृत्ति, ऊष्मा विकिरण, वेग, तरंगदैर्ध्य, चेक कीजिए। पदार्थ के आयनिक स्टेट के उत्पादन एवं गुणों के अध्ययन की भौतिक विज्ञान की शाखा का नाम क्या है? परमाणु भौतिकी, प्लाज्मा भौतिकी, यांत्रिकी या नाभिकीय भौतिकी। नेक्स्ट यहाँ पर आपको दिया हुआ है, ये एक चित्र है और आपको दिया है कि चित्र में नीचे दिए गए परिपथ में एमीटर टू ए पड़ता है, प्रतिरोध आर का मान बताइए। तो आपको यहाँ पर इसको खुद से सॉल्व करना है। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि समुद्री ताप ऊर्जा का उत्पादन निम्नलिखित में से किस कारण से होता है? समुद्री ताप ऊर्जा का उत्पादन निम्नलिखित में से किस कारण से होता है? समुद्र की विभिन्न सतहों के समुद्र की विभिन्न सतहों में दाबांतर के कारण, समुद्र की विभिन्न सतहों में तापांतर के कारण और समुद्र की तरंगों में भंडारित ऊर्जा के कारण या फिर समुद्र में ज्वार भाटा के उठने के कारण। नेक्स्ट यहाँ पर 120 नंबर का है कि किसी उपग्रह के लिए पलायन वेग 11 किलोमीटर प्रति सेकंड है, उपग्रह को ऊर्ध्व से 60 डिग्री पर प्रक्षेपित किया गया हो, इस स्थिति में पलायन वेग क्या होगा? तो चलिए इस तरह का क्वेश्चन एक पूछा है। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि नाटो का मुख्यालय कहाँ है? तो ऑप्शन को आप देखिए, Remich Luxembourg, Brussels Belgium, Bansko Bulgaria या कॉपर स्लोवेनिया। नेक्स्ट दिया है कि संयुक्त राष्ट्र में भारत के अगले राजदूत और स्थायी प्रतिनिधित्व प्रतिनिधि के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो ऋचा तोमर, रुचिका राणा, रीना राय और रचिर रचिरा कंबोज। तो संयुक्त राष्ट्र में भारत के अगले राजदूत और स्थायी प्रतिनिधि के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? नेक्स्ट है कि किस देश में, किस देश ने आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 जीता? तो इसको आपको ध्यान में रखना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर आईएनएस विशाखापत्तनम को 21 नवंबर 2021 को किसके द्वारा कमीशन किया गया? तो रामनाथ कोविंद, अमित शाह, राजनाथ सिंह और नरेंद्र मोदी। तो आपको चेक करना है खुद से। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालय ने अपनी आपदा प्रबंधन योजना को जारी किया, कब किया? 16 मार्च 2022, 17 मार्च 2022, 18 मार्च 2022 और 22 मार्च 2022। बीपीएससी का एक आध दो तीन क्वेश्चन इस तरह का तो एकदम पैटेंट है कि पूछेगा ही पूछेगा, इतना क्लोज डेट देके। क्वेश्चन है कि ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा जो आपदा प्रबंधन योजना है वो कब जारी किया गया? क्या जारी किया गया से ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि किस डेट को जारी किया गया, उसको भी आप याद रख लीजिए। फिर प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का संबंध है किससे? तो ग्रामीण विकास मंत्रालय, पंचायती राज मंत्रालय, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय या फिर कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय से। 127 नंबर, भारत के प्रधानमंत्री द्वारा एशिया के सबसे बड़े बायोगैस संयंत्र गोवर्धन का उद्घाटन कहाँ किया गया था? तो वाराणसी, पटना, इंदौर, जैसलमेर। ठीक है। नेक्स्ट दिया है कि 1 मई 2022 को किसने भारत के नए विदेश सचिव के रूप में पदभार संभाला? तो विनय मोहन क्वात्रा, बिमल अंजुम, एम जे देसाई या टी एन कौल। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर आपको दिया एक सौ उनतीस नंबर का क्वेश्चन कि 8 दिसंबर 2021, 8 दिसंबर 2021 को जनरल बिपिन रावत जिस चौपर से यात्रा कर रहे थे वह दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। कहाँ पर? महाराष्ट्र में, आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में, अरुणाचल प्रदेश में, या इनमें से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। नेक्स्ट दिया है कि बुलेट ट्रेन परियोजना 2000, बुलेट ट्रेन परियोजना 500 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। कहाँ कहाँ? यहाँ पर आपको दिया है नई दिल्ली मुंबई के बीच, लखनऊ हैदराबाद, अहमदाबाद मुंबई या फिर कलकत्ता मुंबई के बीच। तो नई दिल्ली मुंबई या फिर अहमदाबाद मुंबई आपको खुद देखना है। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि राजनाथ सिंह ने कल, कल्पना चावला अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया। कल्पना चावला, सॉरी, कल्पना चावला अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया। राजनाथ सिंह ने कल्पना चावला अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया कहाँ पर? तो Punjab university, Kurukshetra university, Himachal Pradesh university या चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए भारत में पहला कागज रहित तो उच्च न्यायालय कौन सा बना? तो पहला कागज रहित उच्च न्यायालय कौन सा है? मद्रास, कलकत्ता, पटना या केरल। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि मिशन वात्सल्य किसके अंतर्गत आता है? महिला बाल विकास मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय, कानून न्याय मंत्रालय या पंचायती राज मंत्रालय। नेक्स्ट दिया है बाल सहायता योजना के तहत बिहार के मुख्यमंत्री द्वारा कोविड नाइन्टीन से अनाथ हुए बच्चों के पुनर्वास के लिए कितनी राशि की घोषणा की गई? 18 वर्ष की आयु होने तक। तो ये चेक करना आपको। नेक्स्ट दिया है नई दिल्ली की प्रगति मैदान में आयोजित चालीसवें भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले के समापन समारोह के दौरान किस मंडप को सर्वश्रेष्ठ मंडप श्रेणी में स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया? तो चलिए नेक्स्ट यहाँ पर दिया है सरकारी थिंक टैंक नीति आयोग के बहुआयामी गरीबी सूचकांक यानी कि एमपीआई के अनुसार बिहार की गरीबी आबादी का प्रतिशत कितना है? पचास दशमलव नौ एक प्रतिशत, इक्यावन दशमलव नौ एक प्रतिशत, बावन दशमलव नौ एक प्रतिशत या तिरपन दशमलव नौ एक प्रतिशत। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है, टोक्यो पैरालंपिक में बिहार के प्रमोद भगत ने किस खेल में स्वर्ण पदक जीता था? ठीक है, बिहार दिवस 2022 का थीम क्या है ये भी आपको दिया हुआ है। पूर्वी क्षेत्र सम्मेलन जो 7 जनवरी 2022 को पटना में संयुक्त रूप से रेल मंत्रालय एवं बिहार सरकार द्वारा आयोजित किया गया वह था। तो पीएम जल शक्ति योजना पर, पीएम गति शक्ति योजना पर, पीएम विद्युत शक्ति योजना पर या फिर पीएम बाल शक्ति योजना पर, उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। नेक्स्ट यहाँ पर आपको दिया 140 नंबर का क्वेश्चन, राष्ट्रीय कला उत्सव 2021 में बिहार की कितनी प्रतिभाएं, प्रतिभाएं विजेता रही? यानी कि बिहार कला उत्सव, राष्ट्रीय कला उत्सव 2021 में बिहार की कितनी प्रतिभाएं विजेता रही? दो, तीन, चार, पाँच, तो आपको पता करना है। और नेक्स्ट देखिए 141, बिहार में सामाजिक कार्य के लिए वर्ष 2022 के पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किसे सम्मानित किया गया? आचार्य रामकृष्ण, आचार्य चंदना जी, आचार्य विश्वनाथ, आचार्य नजमा अख्तर। तो देखिए ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पर बिहार में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? बिहार में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? विकास, सुमितो, धीरज या फिर उद्यान। 143 नंबर का क्वेश्चन दिया है कि बिहार के किस शहर में देश का पहला शिल्प कला संग्रहालय बनाया जा रहा है? बिहार के किस शहर में देश का पहला शिल्प कला संग्रहालय बनाया जा रहा है? नेक्स्ट यहाँ पर आपको दिया हुआ है जापान के सबसे लंबे समय तक रहने वाले प्रधानमंत्री कौन थे? Fumio Kishida, Shinzo Abe, Ito Hirobumi या इसाकू सातो। अब देखिए भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका ने basic exchange and cooperation agreement यानी कि बीईसीए पर हस्ताक्षर किए। भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका ने basic exchange and cooperation agreement यानी कि बेका पर हस्ताक्षर किए भूभौतिक सहयोग के लिए, राजनीतिक सहयोग के लिए, भूस्थानिक सहयोग के लिए या फिर आर्थिक सहयोग के लिए। 146 नंबर में दिया हुआ है कि जुलाई 2022 में ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने नेता के रूप में पद छोड़ दिया। लेबर पार्टी से, लिबरल डेमोक्रेट्स पार्टी से या फिर कंजर्वेटिव पार्टी से या फिर स्कॉटिश नेशनल पार्टी से। एक सौ सैंतालीसवां बोल रहा है इक्कीसवां भारत रूस वार्षिक शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया। इक्कीसवां भारत रूस वार्षिक शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था कब? 5 नवंबर 2021, 6 नवंबर 2021, 5 नवंबर, 5 दिसंबर 2021 या फिर 6 दिसंबर 2021। तो डेट वाला ये दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन पूछता ही है बीपीएससी, इसके लिए आपको मेंटली प्रिपेयर रहना होगा। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि दूसरे भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश के द्वारा किया गया? तो भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन की मेजबानी जो है स्वीडन, डेनमार्क, फिनलैंड या फिर नॉर्वे। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि भारत यूएई व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौता यानी कि सीईपीए पर दोनों देशों के बीच हस्ताक्षर हुए? 18 फरवरी 2022 को, 26 फरवरी 2022 को, 21 जनवरी 2022 को या फिर 27 मार्च 2022 को। और लास्ट 150वां नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर बोल रहा है कि 26 से 28 जून 2022 तक अड़तालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया? तो अभी देखिए ये एकदम हाल फिलहाल का क्वेश्चन, जून का ये क्वेश्चन डाला हुआ है। 26 से 28 जून 2022, यानी कि अभी आपका ये 20 अगस्त है और पूरा जुलाई नहीं, जून, 28 जून, यानी कि लास्ट जून का क्वेश्चन आपको डाल दिया है, यानी कि सिर्फ एक महीने पहले का क्वेश्चन आपको दिया हुआ है और एग्जाम से लगभग डेढ़ महीने पहले। तो 26 से 28 जून 2022 का अड़तालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन किस देश में आयोजित हुआ? तो USA, Canada, Germany, United Kingdom. तो चलिए ये हो गया ये। तो इस तरह से हम लोग पूरे क्वेश्चन को देखें, इसमें 150 क्वेश्चन को देखने के बाद यही महसूस हो रहा है कि खास करके इसका जो हिस्ट्री वाला जो सेगमेंट है, हिस्ट्री वाला सेगमेंट जो आपका है वो इसको आप इजी टू मॉडरेट कर सकते हैं, इजी टू मॉडरेट है। और करंट अफेयर्स जो है इसको भी मॉडरेट के श्रेणी में रखा जा सकता है, कोई कठिन करंट अफेयर्स नहीं है। मैथमेटिक्स वाला जो सेगमेंट है ये भी आपको मॉडरेट के ही कैटेगरी में रखा जाए। और बाकी जो और कुछ जैसे पॉलिटी वाला सेगमेंट है या फिर इकोनॉमिक्स वाला सेगमेंट है या कुछ एक आध ज्योग्राफी वाला सेगमेंट आया, तो ये तीनों सेगमेंट को मैं मॉडरेट टू डिफ़िकल्ट की श्रेणी में रखूँगा। तो ओवरऑल देखने के बाद यही लग रहा है कि लगभग कमोवेश इसी तरह का पैटर्न बीपीएससी फॉलो करता है, चाहे कोई भी एग्जाम हो। अब सिक्सटी सेवेंथ बीपीएससी का जो एग्ज़ाम जो भी स्टूडेंट्स आप सब में से देने वाले हैं उन सबको ये ध्यान में रखना चाहिए कि दो या तीन क्वेश्चन आपको डेट वाला पूछेगा, उसके लिए मेंटली प्रिपेयर रहना आपको। मैथमेटिक्स का कुछ खास जो पैटर्न है उस प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को बनाते हुए उस पैटर्न को आप ज़रूर उस पर प्रैक्टिस कर लीजिए कई सारे क्वेश्चंस का, ताकि उससे मिलता जुलता अगर कोई क्वेश्चन पूछे तो आपका बन जाए। साथ ही साथ कुछ ऐसा क्वेश्चन है जो कि आसान है, जिसको आसानी से आप बना सकते हैं, और कुछ तो तुक्का मारना ही होगा। तो ओवरऑल क्वेश्चन के डिफ़िकल्टीज़ को लेवल को देखने के बाद ऐसा नहीं लग रहा है कि बिल्कुल चमत्कार जैसा कुछ एकदम उलट पुलट हो गया, बिल्कुल वही है जो हर साल बीपीएससी का पैटर्न रहा है। लगभग मॉडरेट प्रकृति का ओवरऑल क्वेश्चन है, कुछ डिफिकल्ट भी है और कुछ इजी भी है। तो ओवरऑल ये मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन था, ना डिफिकल्ट था ना इजी था। आप लोग बस तैयारी जारी रखिए और इसका सॉल्यूशन से जुड़ा हुआ वीडियो मैं ज़रूर लाऊंगा आपके लिए, लेकिन उसमें हो सकता है एक या दो दिन टाइम लगे। तब तक आप लोग जो है अपने तरीके से तैयारी जारी रखें। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। धन्यवाद।